Hello everyone, welcome back to Tutor'sTips। मैं अमनप्रीत आज आपके लिए लेकर आई हूँ बिजनेस स्टडी का एक और नया टॉपिक जिसका नाम है joint stock company. एंड आपका बहुत बहुत धन्यवाद, thanks कि आपने हमारी पुरानी वीडियोस को देखा, शेयर किया, लाइक किया। इसी तरह आप हमारे साथ बने रहें, नए नए टॉपिक्स लेके हम आपके साथ जुड़े रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का topic, meaning of joint stock company. इसे कंपनी के नाम से भी जाना जाता है और ये क्या है, एक एसोसिएशन है, association of number of person जो कंट्रीब्यूट करते हैं अपनी मनी और money's worth for common purpose. ठीक है, अपना बिजनेस चलाते हैं और profit earn करते हैं। ये एक वॉलेंट्री एसोसिएशन है इंडिविजुअल्स की, ठीक है, जो क्या करते हैं, ये वॉलेंटरीली इसमें एंटर होते हैं, ठीक है, और बिजनेस ऑपरेशंस को रन करते हैं for earning profit. Joint stock company को आर्टिफिशियल पर्सन भी बोला जाता है। It is intangible, ठीक है, but and existing only in the eye of law. Means ये कि joint stock company की फॉर्मेशन के लिए मिनिमम 10 मेंबर्स का होना ज़रूरी है। जैसे हमने पार्टनरशिप में पढ़ा था कि पार्टनरशिप में मिनिमम 2 मेंबर्स होने चाहिए, उसी तरीके से इसमें मिनिमम मेंबर्स कितने होने चाहिए, 10। और अगर आप पार्टनरशिप का मीनिंग जानना चाहते हैं तो हमने इस टॉपिक से रिलेटेड ऑलरेडी वीडियो यूट्यूब पे अपलोड की हुई है, मैं इसका लिंक आई बटन में दे रही हूँ, चेक कर लीजिएगा। जैसे Indian Oil Corporation Limited, Tata Motors Limited, Reliance Industry Limited, ये joint stock company की एग्जाम्पल्स हैं। आगे हम joint stock company के features के बारे में पढ़ेंगे, चलिए शुरू करते हैं। First point is artificial person. Joint stock company natural person नहीं होती, ओनली आर्टिफिशियल पर्सन होती है, क्योंकि ये लॉ द्वारा क्रिएट की जाती है। Next point is separate legal entity. Company की अपनी सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, एग्जिस्टेंस होती है। Company can carry on its business in its own name, ठीक है, अपने नाम से बिजनेस को चला सकती है, ऑपरेशंस रन कर सकती है, कोई भी एसेट परचेज करनी है, सेल करनी है, कंपनी के नाम से होगी। और अगर कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट किसी आउटसाइडर पार्टी के साथ होता है तो उसमें कंपनी का नाम यूज़ होता है, ना कि उसके ओनर्स का नाम। हाँ जी, फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करती हूँ रिलायंस इंडस्ट्री की, तो अगर रिलायंस इंडस्ट्री का कॉन्ट्रैक्ट किसी अदर पार्टी के साथ है, आउटसाइड पार्टी के साथ है, तो उसमें रिलायंस इंडस्ट्री का नेम ही यूज़ होगा, ना कि अनिल अंबानी या मुकेश अंबानी का नाम, क्योंकि वो इंडस्ट्री के ओनर हैं। तो ये पॉइंट ऐसे क्लियर हो रहा है कि सेपरेट लीगल आइडेंटिटी ये बताता है कि कंपनी खुद और उसके ओनर्स दोनों डिफरेंट हैं।
Next point is perpetual succession. अब इसका मतलब है नेवर एंडिंग। It means कि इसकी परमानेंट एग्जिस्टेंस है। इसका अगर इस joint stock company में किसी मेंबर की या किसी ओनर की डेथ हो जाती है तो इसका इफ़ेक्ट कंपनी के ऑपरेशंस के ऊपर नहीं पड़ता। लोगों का आना जाना इसी तरह लगा रहता है, लेकिन कंपनी के ऑपरेशंस इससे इफ़ेक्ट नहीं होते, वो एज it is चलते रहते हैं। जो भी एक्टिविटीज़ है बिजनेस की वो कॉन्टीन्यूसली रन होती रहती हैं। अब अगर हम ये कहें कि ओनर की डेथ के साथ कंपनी बंद हो जाती है, ऐसा नहीं है, ओनर चेंज होते रहते हैं। जैसे एक एग्जांपल ले लेते हैं कि कंपनी की ओनरशिप पहले दादा के पास थी, उनकी डेथ के बाद पिताजी के पास आई, उसके बाद उनकी डेथ के बाद फिर पुत्र के पास ओनरशिप आई उस कंपनी की। ठीक है, तो ऐसे ओनर्स जो हैं वो चेंज होते रहते हैं, कंपनी में इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, कोई कंपनी के जो भी ऑपरेशंस हैं एज it is run होते रहते हैं। तो अगर हम बात करते हैं कंपनी के बंद होने की, तो ये तभी बंद होती है अगर कंपनी में लॉसेस बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, एसेट्स बहुत कम हैं, और एसेट्स की जो कंपनी के एसेट्स हैं उनको बेचकर कंपनी की लाइबिलिटीज़ को चुकाया जाता है। आगे फर्दर कंपनी में कोई profit नहीं हो रहा, सिर्फ लॉसेज ही हो रहे हैं, तब कंपनी जो है वो बंद हो सकती है। Next point is common seal. अब इसका मतलब है एक ऑफिशियल सिग्नेचर, ठीक है, कंपनी की। अब देखो जो कंपनी है वो आर्टिफिशियल पर्सन है, पता है हमें कि वो क्या है कि कोई पर्सनल बॉडी नहीं है, वो क्या है आर्टिफिशियल पर्सन है, ठीक है। तो उसकी क्या है एक अलग से स्टैम्प होती है, ठीक है। जो भी ऑपरेशंस हो रहे हैं, जो भी काम हो रहे हैं बिजनेस में, उसमें क्या है कि एक प्रॉपर स्टैम्प लगती है उस पर्टिकुलर कंपनी के नेम की, जिससे ये पता चलता है कि वो जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट है या जो पर्टिकुलर वो बिजनेस के जो भी काम हो रहे हैं वो किसके बिहाफ पे हो रहे हैं, वो एक पर्टिकुलर बिजनेस या जो भी हमारी कंपनी है उसके बिहाफ पे। तो उसका क्या है कि ऑफिशियल सिग्नेचर स्टैम्प होती है, ठीक है, जो क्या है लीगल रिक्वायरमेंट है जिसकी हर एक बिजनेस में, तो वो होनी ज़रूरी है। उसके अलावा क्या है कि जो भी एक्टिविटीज़ हैं उनको लीगल नहीं माना जाता। Next point is separation of ownership and control. Company की ओनरशिप शेयर होल्डर्स के पास होती है, मतलब जो शेयर होल्डर्स हैं वो कंपनी के ओनर्स होते हैं, और यही शेयर होल्डर्स इलेक्ट करते हैं रिप्रेजेंटेटिव्स को, जिनको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बोला जाता है। ये डायरेक्टर्स मैनेज करते हैं, कंट्रोल करते हैं बिजनेस की ओवरऑल एक्टिविटीज़ को। Next point is a limited liability. Limited liability का मतलब है कि जो कंपनी के मेंबर्स हैं, ओनर्स हैं या शेयर होल्डर्स हैं, अप टू सम एक्सटेंट, मतलब जितने उन्होंने अपनी कैपिटल कंट्रीब्यूशन दी होती है कंपनी में, उस हिसाब से उनकी लाइबिलिटी फिक्स हो जाती है। फॉर एग्जांपल, अगर एक ओनर जो है या शेयर होल्डर वो 1000 शेयर जो है वो परचेज करता है फॉर ₹10 ईच, तो उसकी लाइबिलिटी जो है वो लिमिटेड हो जाती है अप टू 10,000 ओनली।
Next point is compulsory registration. It is legal and compulsory for the company to get itself registered under the Companies Act 1956 और कंपनी विदाउट रजिस्ट्रेशन एग्जिस्ट नहीं कर सकती। Thank you everyone for watching this video and listening me. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करना, शेयर करना। अगर आप इसकी और एक्सप्लेनेशन चाहते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। Thank you everyone.